हालिलूया धन्यवाद पिता परमेश्वर प्रभू धन्यवाद प्रभू आपकी उपस्तिते के लिए प्रभू आपने मोका दिया प्रभू कि हम आपके चर्णों में आया आपकी स्तूति आराधना करे प्रभू पिता परमेश्वर प्रभू में प्राहतना करती हूँ जैसे आपने कहा है कि परमेश्वर आत्मा है और अवर्ष है कि उसकी आरादना करने वाले आत्मा और सचाई से उसकी आरादना करें परमेश्वर आत्मा और सचाई से हमें आपकी आरादना करने में पवित्र आत्मा सहायता और मदद कीजिए परमेश्वर हम आत्मा से भरकर आपकी स्तूति आराद न करे और प्रभू आपका सिहासन यहाँ पर लगे प्रभू हर एक्षाप हर बंधन तूटे येशु के नाम से हालिलुया प्रभू ये प्रात्ना जीवित और महान पवित्र प्रभू येशु मसी के नाम से मांगते हूँ सुन और दया सीक्रहन करते हैं आमेन आमेन येशु मसी तेरे जैसा है कोई नहीं तेरे चर्नों में धुके आसमा और मही मागाए जमी। येशु मसीर, तेरे जैसा है कोई नहीं, तेरे चर्णों में जुके आसमा, और मही मां गाए जमीन, हम गाए हो साना, तू राजाओं का है राजा, तेरी मही मां हो वे सदा, तू है प्रभू हमारा खुदा, प्यारे पेता, तू ने हम से इतना प्यार किया, हमें पापों से छुराने को, अपने बेटे को कुरबा किया, प्यारे पेता, तू ने हम से इतना प्यार किया, हमें पापों से छुराने को, अपने बेटे को कुरबा किया, हम गाए हो साना, तू राजाओं का है राजा, तेरी महीमा हो में सदा, तू है प्रभू हमारा खुदा, तू है प्रभू हमारा खुदा, तू प्यार का सागर, सागर दया का तू है, तू प्यार का सागर, सागर दया का तू है, तेरे प्यार के सागर में हम तेर ना चाहते हैं, तू प्यार के सागर में हम तेर ना चाहते हैं, तू प्यार का सागर, सागर दया का तू है, तू प्यार का सागर, सागर दया का तू है, गहराई मिले सागर की, उचाई मिले आसमा की, पर कोई ना अपना पाएगा, गहराई तेरे प्यार की, पर कोई ना अपना पाएगा, गहराई तेरे प्यार की, तू प्यार का सागर, सागर दया का तू है, तु प्यार का सागर, सागर दया का तु है परमेश्वर होने पर भी तु मानव रूप दारन किया परमेश्वर होने पर भी तु मानव रूप दारन किया प्रभु तेरे से प्यार ने हमको दिवाना बनाया तु प्यार का सागर, सागर दया का तु है तु प्यार का सागर, सागर दया का तु है तु दया का सागर है मेरे पिता, आपने हम पद दया की मेरे पिता परमेश्वर प्रभु मेरे जीने का मकसद तु है, मेरे जीने का कारण तु है मेरे जीने का मकसद तु है, मेरे जीने का कारण तु है मैं जीओं या मरूं, वो तेरे लिए है, तु मेरा प्रभु पिछला सब भूल कर, मैं आगे दोरा चलूं जो मेरे लिए दन था, उसको मैं त्याग दूं पिछला सब भूल कर, मैं आगे दोरा चलूं जो मेरे लिए दन था, उसको मैं त्याग दूं कि मैं पाओं तुझसे पुरसकार, दौरा मैं जाओं कि मैं पाओं उससे पुरसकार, दौरा मैं जाओं मैं जीओं या मरूं वो तेरे लिए है, तु मेरा प्रभू मुझ पे हुई है क्रपा, बेका न जाने दूं जिसने मुझे है चुना, उसकी और मैं बरूं मुझ पर हुई है क्रपा, बेका न जाने दूं जिसने मुझे है चुना, उसकी और मैं बरूं देखू तेरी सलीब पर, खीचा मैं जाओं देखू तेरी सलीब पर, खीचा मैं जाओं मैं जीओं या मरूं, वो तेरे लिए है तु मेरा प्रभू, तु मेरा प्रभू पिछला सब भूल कर, मैं आगे दौरा चलूं जो मेरे लिए दन था, उसको मैं त्याग दूं कि मैं पाऊं उससे पुरसकार पिछला सब भूल कर, मैं आगे दौरा चलूं जो मेरे लिए दन था, उसको मैं त्याग दूं कि मैं पाऊं उससे पुरसकार दौरा मैं जाऊं कि मैं पाऊं उससे पुरसकार दौरा मैं जाऊं मैं जीओं या मरूं वो तेरे लिए है, तु मेरा प्रभू तु मेरा प्रभू तु मेरा प्रभू यशु जी, यशु जी, तु म ही हमारे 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 हम भी तुमारे हैं, हम भी तुमारे हैं बक्त जनों के, बक्ती में ये शु आओ तु मी बसलो तु म ही हमारे तारन हारे, दिल में तु ही बसलो बक्त जनों के, बक्ती में ये शु आओ तु मी बसलो तु म ही हमारे तारन हारे, दिल में तु मी बसलो येशु जी, येशु जी, तु म ही हमारे हम भी तुमारे हैं, हम भी तुमारे हैं दामन को तेरे छुकर प्रभू जी, पाक मैं हो जाओं गर हुँ अदूरा, तेरी छुवन से, पूरा मैं हो जाओं येशु जी, येशु जी, येशु जी, येशु जी, पूरा मैं हो जाओं येशु जी, येशु जी, तु म ही हमारे हम भी तुमारे हैं, हम भी तुमारे हैं हम भी तुमारे हैं, हम भी तुमारे हैं मेरे जीवन में तेरी येशु जरूरत है मेरे जीवन में तेरी येशु जरूरत है तेरे बिना में कैसे जीओ, कैसे जीओ तेरे बिन तेरी बिना में कैसे जीओ, कैसे जीओ तेरे बिन पाप पर में कैसे जीओ, मुख देखे तेरे बिन पाप पर में कैसे जीओ, मुख देखे तेरे बिन वचन पे भी मन न लागे, तू सिखाए न तो वचन पे भी मन न लागे, तू सिखाए न तो वर्थ जीवन मुर्चा जाए, तू रहे न तो मेरे जीवन में प्रभू, मेरे जीवन में तेरी एशू जरूरत है मेरे जीवन में तेरी एशू जरूरत है भटकूतों में कहा जाओ, घेरा तूने जो है बटकूतों मैं कहा जाओ, गेरा तूने जो है दर्शन मांगू पल पल तेरे नम्र इस दिल से दर्शन मांगू पल पल तेरे नम्र इस दिल से ओ, तेरे लहू के पाक बहाव में मुझे को शुद कर दे इस शरीर मंदिर में हर दम तेरी प्रसन ता रहे मेरे जीवन में प्रभू मेरे जीवन में तेरी एशू जरूरत है मेरे जीवन में तेरी एशू जरूरत है मेरे जीवन में तेरी एशू जरूरत है सच में प्रभू येशू मसी के जैसा कोई नहीं है हम सब अपने मुखों से कहेंगे आये जितने जन खरे हो सकते हैं प्रभू की उपस्थिती में हम प्रभू की महीमा करेंगे मन मंदर में येशू आया दिल मेरा खुशियों से बर गया मन मंदर में येशू आया मन मंदर में येशू आया दिल मेरा खुशियों से बर गया हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया दन्यवाद शुका करते रहे आशी शो से भरते रहे मंदिर येशु से भर गया, मंदिर येशु से भर गया, दिल मेरा खुशियों से भर गया हालेलुया, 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 हालेलुया आत्मा से भर कर स्थूती करो, उसकी जय जय कार करो उसने नया जीवन दिया दिल मेरा खुशियों से बर गया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, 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 हालेलुया आनन्धी आनन्द है मेरे यिशु के चरनों में आनन्धी आनन्द है मेरे यिशु के चरनों में पाप मेरा शमा हुआ शाप मेरा निकल गया यिशु के रक्त द्वारा नया जीवन यिशु में एक्रपा जीवन यिशु में पावित्र आत्मा द्वारा आनन्दी आनन्द है मेरे यिशु के चरनों में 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 प्रात्ना करे आरात्ना करे वो अच्छा है कितना बला है चुटकारा पाए हमेशा हमेशा चुटकारा पाए हमेशा चुटकारा पाए हमेशा हमेशा चुटकारा पाए हमेशा प्रात्ना करो विश्वास से, प्रात्ना करो निरंतर, प्रात्ना करो विश्वास से, दर्मी जन की प्रात्ना, विश्वास की प्रात्ना, तोरती है सारे बंदन, प्रात्ना करें, आराध्ना करें, वो अच्छा है, कितना बला है, चुटकारा पाए हमेशा, हमेशा, चुटकारा पाए हमेशा, मागोगे तो मिलेगा, दूंडोगे तो पाओगे, मागोगे तो मिलेगा, दूंडोगे तो पाओगे, करकटाओ खोलेगा स्वर्गे की आशिशे, पाओ तुम उससे अभी, प्राद ना करे, आराद ना करे, वो अच्छा है, कितना बला है, चुटकारा पाए हमेशा, हमेशा, चुटकारा पाए हमेशा, आराद ना में है चुकारा, आराद ना में है चंगाई, शरीर प्रान आत्मा में शांती आनन देता है, जान से भी प्यारा प्रभू, प्रात ना करे, आराद ना करे, वो अच्छा है, कितना बला है, चुटकारा पाए हमेशा, हमेशा, चुटकारा पाए हमेशा, चुटकारा पाए हमेशा, हमेशा, चुटकारा पाए हमेशा, मुझे को मसी के प्यार से कौन जुदा कर सकता है, मुझे को मसी के प्यार से कौन जुदा कर सकता है, मेरा रहबर है वो, सरताज है वो, मेरा रहबर है वो, सरताज है वो, मेरा मेरा उचागड है वो, मेरा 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 उचागड है वो, मेरा मेरा मैं अपनी जुबा से और हातों को उठा के तेरी हम्द करता रहूगा मैं अपनी जुबा से और हातों को उठा के तेरी हम्द करता रहूगा जो भी तेरी इच्छा है खुदाया मेरे जीवन से उसको मैं पूरी करूँगा मेरा रहबर है वो सरताज है वो मेरा मेरा उच्छा गड़ है वो मेरा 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 उच्छा गड़ है वो मेरा मेरा क्योंकि जिन्दा खुदा है तु मेरा क्योंकि जिन्दा खुदा है तु मेरा मेरे खुदावन तेरी सना में जिन्दगी बरगाऊंगा क्योंकि जिन्दा खुदा है तु मेरा जिन्दा खुदा है तु मेरा जिन्दा खुदा है तु मेरा ए यहोवा मेरे बादिशा हम्द मैं तेरी करूँ तु है परस्तिश के काबिल खुदा हम्द मैं तेरी करूँ ए यहोवा मेरे बादिशा हम्द मैं तेरी करूँ तु है परस्तिश के काबिल खुदा हम्द मैं तेरी करूँ मेरे खुदावन तेरी सना में जिन्दगी बरगाऊंगा मेरे खुदावन तेरी सलाम है जिन्दगी भरगाओगा क्योंकि जिन्दा खुदा है तु मेरा क्योंकि जिन्दा खुदा है तु मेरा जिन्दा खुदा है तु मेरा जब सिताइश होती है रूह की बारिश होती है येशु तेरी हुजूरी में रूह की जुमबश होती है क्योंकि जिन्दा खुदा है तु मेरा जिन्दा खुदा है तु मेरा क्योंकि जिन्दा खुदा है तु मेरा राजाओं का राजा है वो प्रभु ओ का प्रभु है राजाओं का राजा है वो प्रभु ओ का प्रभु है प्रभु येशु मसी प्रभु येशु मसी राजाओं का राजा है वो प्रभुओं का प्रभु है राजाओं का राजा है वो प्रभुओं का प्रभु है बुलाए चुने हुए और विश्वासियोग्यना जैपाना ही है वचन का है यहुआ बुलाए चुने हुए और विश्वासियोग्यना जैपाना ही है वचन का है यहुआ जब तक सास रहे करे ना हम विश्राम जब तक सास रहे करे ना हम विश्राम राजाओं का राजा है वो प्रभुों का प्रभु है राजाओं का राजा है वो प्रभुओं का प्रभु है शत्र को हरा दिया संसारे को जीत लिया मिर्त्यु से पार होकर हमें अनंत जीवन दिया शत्र को हरा दिया संसारे को जीत लिया मिर्त्यु से पार होकर हमें अनंत जीवन दिया विदियों का वो लेख जो विरोध में था मिटा डाला राजाओं का राजा है वो प्रभुओं का प्रभु है प्रभु ये शुमसी प्रभु ये शुमसी राजा है वो प्रभुओं का प्रभु है राजाओं का राजा है वो प्रभुओं का प्रभु है बोल ये शुमसी की जै आये हम सब आराजना में जाएंगे तू प्यार का सागर सागर दया का तू है तू प्यार का सागर सागर दया का तू है तेरे प्यार के सागर में हम तेर ना चाहते हैं तेरे प्यार के सागर में हम तेर ना चाहते हैं तू प्यार का सागर सागर दया का तू है गहराई मेले सागर की उचाई मेले आसमा की गहराई मेले सागर की उचाई मेले आसमा की पर कोई न अपना पाएगा गहराई तेरे प्यार की तू प्यार का सागर सागर दया का तू है तू प्यार का सागर सागर दया का तू है परमेश्वर होने पर भी तू मानव रूप दारन किया परमेश्वर होने पर भी तू मानव रूप दारन किया प्रभु तेरे इसी प्यार ने हमको दिवाना बनाया तू प्यार का सागर सागर दया का तू है तू प्यार का सागर सागर दया का तू है हालिलुया हर परिस्थिति में हमारा परमेश्वर हमारे साथ रहने वाला परमेश्वर है चाहे कोई हमारे साथ हो या ना हो परंतु सदैव हमारे साथ रहने वाला परमेश्वर है जब अपने छोड़ चले, सिर्फ तू ही बचा था मसी, जब समझी ना दुनिया, तूने ही समझा था तभी. जब अपने छोड़ चले, सिर्फ तू ही बचा था मसी, जब समझी ना दुनिया, तूने ही समझा था तभी. आसु की नदियों ने तकिये को जब भिगाया, खामोशी की चीखो में तू कमरे में आया, आसु की नदियों ने तकिये को जब भिगाया, आसु की नदियों ने तकिये को जब भिगाया, तूने ही पुकारा, तूने सीने से लगाया, आसु की नदियों ने तकिये को जब भिगाया, खामोशी की चीखो में तू कमरे में आया, हम दर्द तू हम राज भी तू दोस्त है मेरा मीत तू ही सफर में तू ने था माहात अभी मेरे जाक्मों का मरहम तू ही तनहा बेवफाई में दिला साथ तू बनाता तबी जब सब था खोया मेने सिर्फ तू ही बचा था मसी तनहा बेवफाई में पाया तुझ को साथ मसी जब साथ खोया मेने दिला सा तू बना था तबी आने वाले कल के डर से जी मेरा घबराया तूने ही पुकारा तूने सीने से लगाया आने वाले कल के डर से जी मेरा घबराया तूने ही पुकारा तूने सीने से लगाया हम दर्द तू हम राज भी तू दोस्त है मेरा मीत तू ही सफर में तूने था माहार अभी मेरे जखमों का मरहम तू ही मेरे अश्कों को तूने संभाल के रखा है मेरा दिल तेरा बना ये नाजुक जान सिर्फ तुझ पर ही फिदा है तू ही जीने की वजा तू ही जीने की वजान हम दर्द तू हम राज भी तू दोस्त है मेरा मीत तू ही सफर में तूने था माहार अभी मेरे जखमों का मरहम तू ही आलेलुया सच मेरे प्रबू आप ही हमारे हम दर्दो मेरे प्रबू आप ही हमें समझ सकते हो मेरे पिता हमारे मन की बातों को आप ही जाजते हो मेरे पिता परमेश्वर सच में प्रबू जब हम आपके करीब आते हैं तो प्रबू हम बदल जाते हैं मेरे प्रबू येशू तेरे करीबाने से जिन्दगी मेरी बदल गई येशू तेरे चुने से जिन्दगी मेरी सबर गई तूने मुझे हैं बचाया तूने मुझे सहलाया तूने मुझे हैं बचाया तूने मुझे सहलाया मैं दन्यवाद करता रहूगा येशू दन्यवाद करता रहूगा मैं दन्यवाद करता रहूगा येशू दन्यवाद करता रहूगा दन्यवाद और जो तुझसे दूर हुआ था मैं जो पापों में डूबा हुआ था और जो तुझसे दूर हुआ था तुने मुझे है चुडाया अपनी राह पर चनाया तुने मुझे है चुडाया अपनी राह पर चनाया मैं दन्यवाद करता रहूगा येशु दन्यवाद करता रहूगा मैं दन्यवाद करता रहूगा येश्व दन्यवाद करता रहूगा धन्यवाद, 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 धन प्रभु थन्यवाद प्रभु आज भी वर्षिप में बहुत सारी गलतिया प्रभु हमसे होती है प्रभु हम पर एसे अनुग्रह करे प्रभु कि हम आत्मा और सचाई से भरकर और बिना कुछ गलती की आपकी आराद ना करे पिता परमेश्वर जो आपको प्रसंद करे प्रभु हमारे बीच में लगे प्रभु हमसे हुए हर गुना गलतिया प्रात को प्रभु आपक्षमा करना प्रभु यहां आये हुए हर एक को प्रभु आप आशिशित करना पिता परमेश्वर हर एक को मन हर एक के मन को जानने वाले जाचने वाले परमेश्वर आप है जै आपकी कल पनाए हमारे विशय में कुशल ही की है प्रभू आपका धन्यवाद प्रभू ये प्रात्ना जीवित और महान पवित्र प्रभू येश्यु मसीह के नाम से मांगते हूं सुन और दया से ग्रहन कर पता आमेन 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 आम आज पुष्ट का साथ वाद दिन है एमेन आपने ने अची स्थी आरादना दी हालेलुया जब परमेश्या ने अनुगर किया कि ये कलिस्या मिलकर इकीस दिन के उपवास परात्ना में जाए तो आई ये वचन से हम परमेश्या की इच्छा को फास्टिंग के लिए जानें गे अमेन आलेलुया वचन में जाने से पहले में चाहूंगा मैं आप से जानना चाहता हूं के फास्टिंग हाना आप रख रहे हो आपने ऐसे किसी बहन ने रखी होगी किसी बहाई ने रखी होगी तो फास्टिंग कैसे रखनी है वैसे नहीं पर फास्टिंग का उदेश है क्य वज़े से आप fasting रख रहे हो इस समें, आपका व्यक्तिगत reason कै ऐं फास्टिंग रखने का, या कलिश्या की फास्टिंगे शामिल अने का मैं जानना चाहता हो, जो भी आपके मन में हो सकता है, आपकी व्यक्तिकत प्रातना हो, आप किसी बीमारी से जूँज रहे हो, वो कारण हम जानेंगे आप से, फिर हम बाइबल से जानेंगे कि वच्छन में क्या लिखा है, फास्टिंग क्यों की जाती है, किस समय फास्टिंग प्रभू के दासों दासियों ने की थी, उदेश है क्या था, हालिलुया, हालिलुया, प्लीज बताएए, हालिलुया, आपस में बेठे हैं, थोड़े जनी है, फास्टिंग का उदेश है, आप क्यों फास्टिंग रख रहे हो, परमेशा के इस्परिड हमें बनाता है, आत्मिक्ता में इसलिए, जी वर्का बें, प्रेज गौड, फैमिल के लिए फैमिली का उद्धार हो, और शेतान के जो बंदन हैं, गड़ हैं, उसके कार्या है, हमारे परिवार से तूटे, और आपके, हालिलुया, कलिश्या के उन्नति के लिए, कलिश्या के और भी परिवारों के उन्नति के लिए, सिस्टर ने कहा अपनी व्यक्तिकत आत्मे कुन्नति के लिए, और जी बहें, सिस्टर अपनी गुड़िया के तब्या ठीक रहें, और वो प्रभू में और बढ़ सके, उसके लिए उन्होंने फास्टिंग रखा है, और परमेशर की इच्छा, उसकी योजना, उसकी बुलाहट को पूरा करने के लिए, जी बेन, अच्छा, फिजिकली डाउन हो और आत्मिकता में हम लोग मजबूत हो उसके लिए, आलेलुया, बाईयों मैंसे कुछ, अमरवा, चंदूबा, आत्मिकुन्नति के लिए, आलेलुया, ये कारण वेलिड है, आप इन कारणों की वज़े से फास्टिंग रख सकते हैं, हालेलुया, जैसे आज हम जैसे हम विश्वास में बढ़ते हैं, तो हमें वच्छन के विशे में मैच्छुर्टी भी होनी चाहिए, हालेलुया, क्योंकि हम जब पहले प्रभू म रहते थे पत्ती के लंबी उमर के लिए, फलाने के लिए, हम लोग करते थे ना, करते थे के नहीं करते थे, पर हम प्रभू में आखा क्यों फास्टिंग करें हैं, वो आज हम अच्छन से जानेंगे, एमें, तो पहले यहुना तीन सोला पढ़ रेते हैं, क्योंकि हमारी आश्टिंग के लिए, हम प्रेशन से बत्ती की लिए आऋ अच्छन से पर्भू जेनामार ये में एले का उनसी प्रामेशन के लिए ऐता है। एक नमरता को दर्शाद है भाई ने अच्छा कहा, भाई बहुत हुशार है, बता है, छुपे रहते हैं, एक दिन आएगा यहाँ पर प्रचार करेंगे, मेरा यह विश्वास है, हालेलुया, हम लोगों ने साथ में वचन में शुरुवात की थी अपने विश्वासी जीवन की भाई को वचन का बहुत नौलेज है, मैं कही बार इंसे इंस्पार होता हुँ जिस प्रकार के यह सवाल पूछते हैं, में गौद ब्लेस्यू, में यू ग्रोगों ब्लेस्टी और वन दे ब्लेसिंग ए ब्लेसिंग फॉर थाउजंस एं मिलियंस, अमें, अमें, यह सब के ल समय में जब हम अपने विश्वासी जीवन में बढ़ेंगे, तो यह सिर्फ हम तक सीमित नहीं रहेगा, पजेसे कलिस्या हो, समाज हो, देश हो, हालेलुया, और परमेशे की योजना को पूरा करने के विशे में हो, हालेलुया, आपने सब थोड़ा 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 में बहुत सारी बहन, बाई और बहुत सवाल पूछते हैं, लिटरी फोन करते हैं, और मैं बहुत इन्नोसेंट हैं, नए हैं, जिनको पहली बार रखना है, तो फास्टिंग के मैं दिन नहीं से फोकस हैं थोड़ा खाने के, वह सा केमला खाई सगना हैं, यह सबसे पहले आत हैं, तो मा न रखी सगनिया, अदुनी रखी सगनिया, यह रखी सगनवा, यह आता है, सवाद, क्यों किस वज़े से यह सवाल हाडली कोई पूछता है, तो हम इंकरेज करते हैं, हाँ बाबा रखो, कोई बोलता है, नहीं मुखे शुगरा, ब्लड प्रेशदी, तकलीफा, कि चक्कर है इन पुमार रखा न रखां, राइट, तो इन से बढ़कर आगे, हमें इंकरेज है, क्योंकि इस कलिस्या की सेवका ही, हमेशा इंकरेजमेंट की है, हमों किसी पर दोश्य लगा दे, नहीं रख सकते हैं, मैं बोलता हूँ, आप सिस्टर नहीं रखो, अगर नही नहीं रख पाते हैं, कोई बात नहीं, पर परमेश्य के सामने, आपके इंटेंशन किलर होने चाहिए, आप प्रात्ना में बढ़ सकते हो, जब तक आप फास्टिंग नहीं कर सकते हो, तो फास्टिंग के बगेर आप प्रात्ना दो कर सकते हो, आलेलुया, समझ रहे हो, तो उसके लिए कोई blood pressure, sugar वाली तकलीफ होती ही नहीं है, बुख की तो बात ही होती है, आप प्रात्ना कितनी नहीं पार झो SAKते हो, कितना इस कारे को, फासिंग नहीं कर पा रहे हो, तो प्रात्ना करो, हालेलुया, हालेलुया, परमेशर हमसे खुश होना चाहिए, हम ऐसा काम करें, जिसे परमेशर खुश नहीं अदो, उसका करने का कोई मतलब भी नहीं है, और फिर आप सैटेस्पाइड नहीं हो, अगर आपने फास्टिंग रखा और आपका ध्यान पूरी देर गड़ी पे है, चत्यायन, सत्त्यायन, बलाहने नासो कहां, बलाहने लसी पियां, तो उससे कुछ पुश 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 नहीं होगा, जिस वजे से आप इस वास्टिंग में शामिल हुए हो, तो इस बार प्रभु के दास को जो अगवाई हुई, कि कलिस्या मिलकर, क्यूंकि मोस्टली हमारी कलिस्या में बहने ज्यादा, एक सार में दो बार तो जाती है, एक दिवाली के टाइम पे जाती है, और एक इस्टर और उसके टाइम पे जाती है, तो हमने देखा है, भाई कम लोग जाते हैं, पर इस बार पूरी कलिस्या को मिलकर कहा गया है, तो हम सीखेंगे कि फास्टिंग क्यूं करेंगे, एमेन, यहोना तीन चोला पर लेंगे एक बार, क्यूंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा, कि उसने अपना एकलोता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वर नष्ट नहों, परंतु अनन्त जीवन पाई, एमेन, यह आपकी बुलाहट है, परमेश्वर ने अनन्त कार के जीवन में पहुंचाना जाता है, पर सफर में इस दौर में काफी सारी उताचराव आएंगे, और जब हम विश्वास ही है, परमेश्वर ने हमारे लिए विक्तिगत बुलाहट को रखा है, तो उसको पूरा करने के लिए हमें इस बात को भी करना जरूरी है, पहला-पहला कारण है, फास्टिंग का है, वो पश्चाताव, एमेन, आपको पता है, हालेलुया, कुछ उदारण आप बताएंगे, फिर में मचर में जाता हूँ, पश्चाताव, सबसे पहला द्यान आता है, योना नभी की पुस्टर, नीन्वे नगर, आईए उस अध्या को खोलेंगे, योना का तीन अध्या है, पांच से नौ, हालेलुया, तीन अध्या है, पांच से नौ, आज ज्यादा हम लोग वच्चन से ही जानेंगे, हालेलुया, क्योंकि मैं देख रहा हूँ, कि यहाँ पे काफी लोग पुराने हैं, जिन्नोंने बाइबल बढ़ा हुआ है, तो ज्यादा एक्स्प्लेनेशन में नहीं होके, हम लोग ज्यादा वच्चन में देखेंगे, और मैं विश्वास करता हूँ, जब यह वच्चन आपके सामने आएंगे, तो परमेश्वर का आत्मा खोदी आपको व्यक्तिगत जीवर में, किस बात में आपको आगे बढ़ना है, फास्टिंग को लेकर आपको बता दे जाएगा, एमेन, योना तीन का पांच से नौ, योना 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 नभी बोले, वन जिरो सेवन सेवन जब नीन्वे के मनिश्वर के वच्चन की प्रतिती की, और उप्वास का प्रचार किया गया, और बड़े से लेकर छोटे तक सबों ने टाट ओड़ा, तब यह समाचा नीन्वे के राजा के कान में पहुचा, और उसने सिहासन पर से उठ, अपने राजगे वस्तर उतार कर टाट ओड़ लिया, और राक पर बैठ गया, राजा ने प्रधानों से सम्मती लेकर नीन्वे में इस आगया का दिंडोरा पिटवाया, क्या मनिश्य, क्या गाय बैन का बेड बकडियां या अन्य पशु कोई कुछ भी न खाए, वे न खाए और न पानी पिये, मनिश्य और पशु दोनों टाट ओडे और वे परमेश्वर की दुहाई चिला चिला कर दे, और अपने कुमार्ग से फिरे और उस उपद्रव से जो वे करते हैं पश्चाताप करे, परमेश्वर दया करें और अपनी इच्छा बदल दे और उसका भड़का हुआ कोप शान्त हो जाए और हम नश्ट होने से बच जाएं परमेश्र ने एक इच्छा जटाए कि इस नगर को में नाश कर दूँगा, खतम कर दूँगा और इस विशे की योजना उसने अपने दास योना को बताई कि जाके नेन्वे में संदेश को बोल कि 40 दिन के बाद नेन्वे उलट दिया जाएगा पर योना जो नभी था वो न पहुचाया, हालेलुया, और नेन्वे पहुचकर परमेश्र के दिये होई वचन के अनुसार योना ने प्रचार किया, और ये प्रचार वो डिंडोरा पीटता गया, लगबक दो या तीन के बाद जब उसने इस बात की गोशना की नेन्वे में छोटे से लेके बड़े परमेश्र के वचन की प्रतिती की और उपवास का प्रचार किया और बड़े से लेकर शोटे तक सबोने टाट ओड़ा, हालेलुया, क्या लिखा, जब उनके विनाष्र के विशे में योजना जो परमेश्र के द्वारा वचन परमेश्र के दास्रों जो वचन उन तक नहीं डलेगा, अब उसने योजना बना ली है, पर फिर भी परमेश्र हमारा है न, आखरी सांस तक मौका देता है, आलेलुया, जैसे चोड को मौका मिला न, पश्चादाब का, वैसे हम तक, तो कई बार हमने देखा है कि बहुत सारे विश्वासी, कुछ विश्वासी, मिलता हूं, तो पहले बहुत गुसाता है, लिटरली, कि इसको कह सुनाए, राइट, पर वाउन करना जरूरी है, जो वो गलत कर रहे हैं, क्योंकि वो हमारी जिम्मेदारी में आता है, पर उसके विश्वे में ऐसा नहीं कि हम जज्जमेंटल ही बने रहें, कि हे नर्ग महीं कि हम उन तक वो चेत्वावनी पहुंचा है, जैसे योना को बेजा गया, हालेलुया, उन व्यक्तियों के लिए जो ओनलाइन सुन रहे हैं, आपको ऐसे मिलते हैं, व्यक्ति तो उनको इंस्पायर करो के वे टाट ओड़ें, जैसे बाई ने का, हाइस्ट, साइन ऑफ हम्बल कि जहां पर वो हट, डीठता से, कठोरता से, फिर कर, परमेशर के सामने आते हैं, दीन बन कर, और परमेशर उनके विरज, जो हाइस काइंड अव जज्जमिन होती है न बोट, जिसको सहना भी, कोई, मिस सह ही नहीं पाएगा, परमेशर उसको बदल सकता है, फास्टिं के द सिभाई ने कहा, हालेलुया, लिखा है, उन्होंने पहला पहला प्रचार किया, अप्वास का, हालेलुया, और सबने टाटोरा, मीज अपने, क्लोर्स को उतार कर, जो गार्मेंट्स पेटते थे, टाटोरने के, और सर में राख डाल के, कि हमारी कुछ आइडेंटिटी, हैसि के दोकाद नहीं है, लौड, वी अकमिंग, यूर थ्रोन आफ ग्रेस, कि हम पे दया की जाए, हमारे काम इस लायक नहीं है, पर दया की जाए, वहाँ पे लिखा हुआ है, वह समाचा नीनवे के राजा के कानों में पहुचा, और इसने सिहासन पर से उठकर, अपने राजिक पर रिष्टों के अंदर, मिनिश्री के अंदर कभी किसी दास के लिए, कभी किसी कलिस्या के लिए, कभी किसी गराने के लिए, यह ऐसी कोई हमारे अंदर वो नियत, यह हमारी कोई ऐसी दाना या फीलिंग्स हो, जो परमेशर की इच्छा के अनुसा नहीं है, जो परमेशर को पसंद नहीं है और परमेशा हमें करेक करना चाह रहा है तो हम ऐसे नहीं बोल सकते असा पुराना आई हूं असा अधार पातला आई हूं असा प्रभू अधास आई हूं नहां पर यह ऐसा दिखा रहा है कि राजा अपने सिहासन से उतर के नीचे आया और उसने टाटोड़ ने इसको दिखाने के लिए एमें फिर राजा के प्रदानों से समती लेकर नीनमे में इस आगया का डिंडोरा पिटवाया क्या मनुष्य क्या गाय बहर बकरी क्या अन्य पशू कोई कुछ भी न खाय न पिए और न पानी पिए एमें हम पानी नहीं पिएंगे तो असाना च आलेलुया यहां पर डिकले नहीं है कि चालीज दिनों में से इतनों ने कितने दिन की फास्टिंग की हो सकता है दो दिन हो यह तीन दिन हो आलेलुया इस ज़स्ट नो थे इंटेंशन साफ दे हाट आलेलुया परमेश इतना मिने देए लिखा है कोई भी इविन उनके बच् चालीज दिन रह सकते हैं विदा और एक वक्त का भी खाना नहीं खा आप रह सकते हो पर पानी के बगए इस वेरी डेंजिरस आप सीधा मौत के बिस्तर पर आ सकते हैं पर यहां पर लिखा है उन्होंने पानी में नहीं पिया तो गौड इस मर्सीफुल तो उन्होंने इतना साइन आप दिखाया के प्रभू हमें मेंस आपकी मर्सी चाहिए ही चाहिए इतने वो सीरियस थे इस बात के लिए समझ लेयो जस खाली कली से आवे यारब पास्तर के के करीप यारब बस उपवाज चाहिए हैं सान बस सब्साखा हूं नास्ता कहीं हो राई परमेश कुछ ल हटी हो गए है या कुछ गमंडी हो गए है राई परमेश्वर आ चाहता है इन बातों से हमें निकलना है उसके बाद लिखा हुआ है के मनुष्य और पशु दोनों टाट ओडे और वे परमेश्वर की दुहाई चिला चिला कर दे राई इस हाव थे हैव तो कॉल गॉड इन दिस टाइम इन टाइम अ फास्टिंग जब शरी पूरा निर्बल हो जाता है आपसे मूँ से आवाद तक नहीं निकल दी यहां पे ल नीड दे मर्सी ऐसी दुहाई दो चिला चिला कर परमेश्वर को उस पास्टिंग में एमें और अपने कुमार्ग से फिरें और उस उपद्रव से जो वे करते हैं पश्चात आप करें हलेलुया पहले कम फ्रॉम यूर पोजिशन एक साइन अव हम्बलनेस दूसरा है कॉल ग उस वक्त कितने हम बुरे थे उससे कंपेटिवली आज कम होंगे होते होंगे पर कम होंगे इस बात को हमेशा द्यान अखो कभी में बैक्सलाइडर ब्लीवर से या ऐसे लोगों से मिलता हूं जिनको लगता है यार आज हम क्यों कलेसा है कैसे है मैं आप उनको जताता हूं य अपनी चलाएगा तो फिर नहीं वह एक आप जिम्मेदारी पूरा करो तो उस साइंस में कि परमेशर आज भी तुससे उतना ही प्यार करता है उसकी हिस्सा आज भी तुझे बचाने की और तुझे आशिश देने की है इस बात को लेकर तुपरमेशर के समीप आ सिर्व आ न कुमाक से जो तु करता है उससे फिर राजा बोल रहा है लोगों को वहां पर खालिदा नीन में उलट दिया जाएगा यह काम करें राजा उत्तर के लोगों को यह संदेज ये रहा है कि न केवल फास्टिंग करो ना कुछ खाओ न पियो पर दुहाई दो और उसके बाद कु अपद्रव से जो तुम करते हैं उससे परो हो सकता है परमेशन ने जो ठाना है उससे अपनी इच्छा को बदल दे एंट विल हैपन नेवे के लोगों के साथ हुआ कि नहीं हुआ तो आज हो सकता है हमारे गर के अंदर अशान्ति हमारे गर के अंदर बीमारी हमारे गर के अ संदनों का कारण शायद यह चोटी चोटी चीजे हैं जिसके विशे में परमेश्र आज चाहता है हम टाट ओने यहां पर लिखा है पश्चात आप भी करें और वचन कहता है नीती वचन में जो पाप को मान लेता है उसे छोड़ देता है उस पर दया की जाएगी 100% कंफर्मेशन फ्रों गॉड़ आएगी 100% तुम खाली मान लो गलती को और छोड़ दो कोशिश करो कि आज तुमारे बास जब मोका आए गलत काम करने का यू से नो और यहां उससे फेस मोर दो यहां वह रस्ता चेंज कर दो यहां वह मोबाईल बं कर दो वह चैनल बं कर दो उस बंदी से या बंदे से बात करना छोड़ दो उस संगती में जाना छोड़ दो क्योंकि छोड़ देता है कैसे पता चलेगा आपको ऐसे नहीं बोला है रिष्टे काड़ दो समझ रहे हो हलेलुया खली यह इच्छा आपने छोड़ दिया परमेश्वर दया करेगा हलेलुया और लिखा हुआ है कि संभव है परमेश्व दया करे और अपनी इच्छा बदल दे और उसका बढ़का हुआ अक्रोब शान्त हो जाए और हम नस्ट होने से बच जाए क्योंकि हमारी इच्छा क्या है ताके वो नाश नहों पर अनन्द काल का जीवन पर शैतान की इच्छा है ह हम नाश हो पर यहां में लिखा है वो नस्ट नहों एमें तो फास्टिंग आपको नाश होने से उस जज्जमेंट में आने से बच्छा लेगा यह उदेश्य है आपका पश्चादा परमेश्व को एक्सेप्टेड होगा राइट खा भी के और बिना खाके दिर इस डिफरें समझ रहे हो जैसे बाइने का हाइस साइन हम बलने से जब एक व्यक्ति पश्टा रहा होगा और जो एक व्यक्ति नहीं पश्टा रहा है आपके उसके बिहेवर में से आपको बता चल जाएगा कि ही सिंसर और नॉट हालेलुया इस पेशली जब आमने गलत किया है एमें तो आप लोगों तक संदेश पहुचाओ ऐसे परिवार आगर आपको मिल रहे हैं जो अब तक इस फास्टिंग में नहीं हुए आप उन तक संदेश पहुचाओ कि बेन यह जैसे सिस्टर ने कहा कि उसकी बेटी के लिए वो कर रहे हैं किसी ने कहा कि अपने परिवारों के टॉपिक्स यह सवाते हैं तो देटी जो देश क्यों कि मोस्ट आप टाइम कैसे होता है आज मेरा फास्टिंग है पूरा दिन निकल गया शाम को हुआ दो मिनट प्रातना की प्रभू देरा धन्यवाद हाई शाठाय हुआ चिकन ठावाट खनी अच खाई पूरो का धन्यव संट लिए यहां पर इंडिविजॉल लेवल पर जो पस्टाताग पर है हमारा प्यारा राजा दाओर राजा राजा हालेलूया उससे भी कुछ गल्ती हुई थी उस विशह में भी वह फास्टिंग में गया था के बारा का पंदरा से सट्रा दूसरा शैमॉल बारा का पंदर अतर दाउद उस लड़के के लिए परमिश्वत से विंती करने लगा और उपवास किया और भीतर जाकर रात भर भूमी पर पढ़ा रहा तब उसके गराने के पूर्णी उठकर उसे उसे भूमी पर से उठाने के लिए उसके पास गए परन्तु उसने न चाहा और उनके संग नोटी न खाई एमें यहां पर फास्टिंग कर रहा है दाओद राजा यहां पर ऐसा तो नहीं हुआ कि इसकी फास्टिंग की वज़े से उस बच्चे को बक्षा गया हो उसे बच्चा मर गया हफ्ते 10 दिन के बाद वो मर गया गया है पर पर मेंश्म ने जाना बड़ see right एन उसको फिर एक और संता डी हलेलोया क्योंक्य वह बच भी तो हमेशा व्यभीचार की संतानी कहलाता हालेलुया जो परमेशर नहीं चाहता था हालेलुया तो यहां पर दाउद ने व्यभीचार किया रही उस पाप को और एक बात बता रहूं यह जो बात हुई थी ना जब व्यभीचार हुआ तब भी उसे रिलाइश नहीं था क्योंकि पूरे राजे में बहुत ही वावा यड़ दी अरे क्या राजा है अपने सेना की पती की विद्वा इस तरी को उसने रानी बना लिया वाव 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 तो बच्चा नौ मैने के बाद जनम लेता है राई तो नाइन मंथ गॉन जब तक दावत को रियलाइजेशन ही नहीं था कि उसने कुछ व्यअभिचार किया है murder करवाया है और यह प्रमेशन को पसंद नहीं है तब जाके नातान को प्रमेशन ने इस बात को उज्जागर किया और से example लेकर डाउत के पास सामने जाके face किया तो जाके डाउत को कहर ऐसा हुआ हुआ है उसने बस अच्छा हुदारन को कवजे में कर लिया और उसके साथ गलत किया तो दाउद भड़क गया एकौन है मेरे राज में उसे में मिर्टु दन दे दूंगा तो नाता ने कहा वो तू है तेरे पास रानिया थी पतनिया थी उरिया के पास एक ही इस्तरी थी जिसके उपर तुन्हें दृष्टी दाली तो ने उसके साथ गलत कारे किया और लिखा दब मॉमेंट उसके पास यवचछना ना उसने तब रिअलाइस किया आलिया अ उसके बार ऑफ्जन दे यह हो यह हो यह हो उसने कहा जीविदे-परमेशर के हाथ में पढ़ना अच्छा है बज्दे थैने मनेशर के हाथ में मैं पढ़ो, Amen, Amen तो जिस शोज़ असाइन हम्मलनेस और परमेशन ने उसे ब्लेस किया, Hallelujah Hallelujah, एक और पढ़ेंगे योईल का, दो का, बारा तेरा और दानियल नौ का, तीन पांच योईल, दो का, बारा और तेरा, दानियल नौ का, तीन और पांच नौ का, तीन से पांच दानियल नौ का, तीन से पांच पेज नौबर 1044 तब मैं अपना मुख प्रभू परमेश्वर की और करके गिरगराहट के साथ प्रातना करने लगा और उप्वास कर टाट पैन राख में बैठ कर वरदान मांगने लगा मैंने अपने परमेश्वर यहुवा से इस प्रकार पातना की और पाप का अंगिकार किया हे प्रभू तू महान और भैय योग्य परमेश्वर है जो अपने प्रेम रखने और आग्या मानने वालों के साथ अपनी वाचा को पूरा करता और करुणा करता रहता है एमेन यहां पर लिखा हूँ है ना जब कुछ गलत हो जाए तो हो सकता है कि सामने वाला रियलाइज न करे और डानियल यहां पर इसराइल के विशे में उपुआस रख रहा है व्यक्ति करे ऐसा नहीं कि इसराइल रख रही है इसराइल सुधर रही है यह उसकी इच्छा थी इस्राइल के प्रति प्यार था, उसके लोगों के प्रति प्यार था, उसने का हमें टाट होकर उपवास करता हूं प्रबू, के इन लोगों को माफ कर दे, हालेलुया, और अपनी प्रति ग्या को जो तुने हमारे बाब दादाओं से की है, उसको पूरा कर, हालेलुया, तो ऐस हो सकता है यह एक बात है इसमें अलग-अलग विचादारा हमारी हो सकती है कि यार सामुवारे के रियलाइजेशन ही नहीं हो प्रबो के उल्टो से दो दो गाला है उन्हें कुछ फरगी नहीं तो पहे हां तो ऐसे वेक्ति को कैसे बचाए राइट पर यहां पर दैनियल इसराइल के विशे में उपवास रख रहा है समझ रहा है यह थोड़ा अजीब लगता है कैसे मिलेगा क्या और आपको पता है कि लगबख सतर साल तक इसराइल गुलाम था नबुकर नेसर राजा फिर उसका बेटा फिर दारा राजा यह कुछ थ्री जन्ने से निकल सटर साल के ऊपर दानियल वहां पर गुलाम की अरीति पर काम कर था पर प्रभू की सेवा भी करता था उसकी हमेशा ये धुज्रा होती थी कि यरूश्व आजाद हो जाए हमें यरूश्लम जाना वापस मिल जाया अरि इसराइल की गल्तियों के विशे में पर्मेश्र के साम आप देखोगे के परमेशन न बविश्य में होने वाली बातों को के सतर साल के बाद में वापस इसराय को लेकर जाओंगा यह दानियल पर प्रगड किया प्रिकाश्चित वाक्य में जो बातें जो हिडिन थी उसको रखने के लिए पहला दर्शन इसको मिला और वहां पर जाक कि वहां पर कुछ बॉंडेजिस से वहां पर कुछ पड़े हुए हैं या वहां पर लोगी टीठ है मिन जाना ही नहीं चाहते इस पेशली मैं आपको बोल दूं के के होते है ना महराज फेमिली माइन है पंडित फेमिली से आते हैं गरमई मंदरा गरमई टिकानवा ब्रामन ह पहले बिजनिस है और वहां बहुत स्ट्राउंग ओलता है क्योंकि जनरेशन से जनरेशन वह मूर्ती पूजा करते आए हैं हो सकते हैं उनके बापदादों ने सेक्रिफिशल बॉनिंग भी की होगी राइट तो वहां से निकलना बहुत डिफिकल हो जाता है यह कुछ लोग च सबसे बैस्ट है उनसे उनको निकलना ही नहीं है पर वह आपके अजीज है हो सकते हैं आपके माबाब हो आपके भाई बेहन हो उनके फैमिलीज हो तो आप उनके विशह में इन वचनों को रखके प्राधना कर सकते हो जहां पर टाट ओरना आपको पड़ेगा कि प्रभू मुझे बाब एनन दे मुझे बारन दे तू दया कर उनन जो चुटकार हो कर यह है प्रोविजन सामने क्या बोला हूँ जीरो रिस्पॉंस है उनको रियलाइजेशन एक भी नहीं है फिर भी यू है दे प्रोविजन तो कॉल आउट गाड उसको उसके वादे सिम्रा करा कि प योहिल दो का बारा पेशन नुबर 1063 तो भी यहोवा की यवानी है अभी भी सुनो पवास के साथ रोते पीटते अपने पूरे मन से फिर कर मेरे पास आओ अपने वस्त्र नहीं अपने मन ही को फार कर अपने परमेश्वय यहोवा की और फिरो क्यूंकि वह अनुग्रकारी दयालू विलंब से क्रोथ करने वाला करुणा निदान और दुख देकर पश्टना हार है। कि अनुष्य की सजेशन से काफी बाहर रही है वजया कोई पास्टर या कोई बिलीवर व्यक्ति उनके आके प्राफना कर रहा है उनको वच्छन बोल रहा है गौड ब्लेस्यू उनको उनसे पड़ी नहीं है पढ़ाना जो भी देन वठ लोन वठ हाव अधन डॉक्टर नहीं ह का माइंड ब्लॉक लगा पड़ा है दुनिया में कहीं से भी कोई भी न्यूज आ जाएगी ना समझ रहा है नो कमाने के लिए चल ऐसाइबी में पैसा लगा हल शेयर मार्केर में पैसा लगा हल जुआ था खेड़ा हूं हल जटो ता लगा हूं दड़ले से जा रहे है फटा जालू हूं मैं अनुग्रकारी हूं मैं विलंब से क्रोथ करता हूं शमा की खानी हूं दुख देने से पस्ताता हूं एक माँ को है ना पने बच्चे को है लाफा लगा के ना उसको रोड़ना आता है पता है बच्चा रोता है बच्चे की मन में गुसा आता है मेरे बहुत म ममी मुखेश रही हो ती मारे, नंड़ेश हो नाती मारे, बहुत गुस्सा आता है, कि ममी में एकर समझ में नाती है मुस Запयार स्वाला प्रल्ड्र या मैं कई बार मन में सौछ आ करें पुटा रोटी खाई एक समझें वो पश्ता ना वेसे यहवा है कि मैं तुम को पनिश करता हूं पर यह मेरी इच्छा नहीं है है पर इंश्मेंट में प्यार है यह बनाता हुं उसे कोड़ी लगाताह ऋ पर वह आया और ना देकर इसलिए करताहिे हमसेशार थौसी न भैंनाओ संसार के सांध दोशी सब्सक्राइब अरू ऑग है आ साव श संसार के पहले तो नहीं है यू आरिक यौ अ dieta करूंगा मैं अपनी प्रतिगा को डाटता हूं अपनी बेटी को आप ने ऐसा क्यों किया बेटा आपको कितना ममी पपा ने समझाया था उसने फिर वो रीजन देती है इसने मेरे साथ बेटा वो कुछ भी करे आप कौन हो फिर वो बता दाओं आप रभू की दासी हो आप रभ प्रभू की बेटी हो प्रभू की दासी हो तो मैं बोलना हूं कि प्रभू की जब बेटी है और प्रभू की दासी है उसको क्या ऐसा करना चाहिए था तो बोल दिये नहीं फिर बोल दिये सौरी मेरे से गल्दी हो गए that's how God wants to realize us कि तुम हो कौन? There are hundreds of reasons, मैं क्या बोला? Hundreds of reasons ह को सकते हैं, यहाँ पर अपनी बच्चों को बोल रहा है, यह जो प्रवास और प्राथ्ना के वन्हें प्रभू के लोगों को है, यह अन्य säती नहीं कर रही है, नीवेका देखा पर यहाँ पर उसके लोग हैं, योईल में, शेमवईल के अंदर दाउद उसका खुद का राजा है नुक्त किया हुआ अभिश्क्त किया हुआ परमेशर चाहता है वो उपवास करें तुम सो मेरी और फिरो और मैं तुम पर दया करूंगा इवन अन्य जाती जब जानती है के संभा है परमेशर अपनी इच्छा को हैरे विरुद में पलट दे तो क्या संभा हमारे लिए नहीं है कि अपने बच्चों बटेगा नहीं । बॉलो ऐनदेड परसं बटेगा हालिलुया आज हो सकता है यहाँ पे ऐसे माता पिता हैं जिनके बच्चे बिगड़े हुए हैं उनके रिष्टे टूटे हुए आपके पती या पत्नी विश्वास नहीं कर रहे हैं परमेशर कहता है उनके लिए उपवास रख मैं इच्छा बदलूँगा वापसे रिष्टों में मेल मिलाव लाऊंगा वापसे उन चीजों को जोड़ूंगा वे आएंगे वे सुनेंगे में दया करूंगा हालिलुया कितने भी गोड़ गलत काम हुए हो शाप हुए हो जादू डोना हुआ हो सब बंदन तूटेंगे and they will all worship our living God मेरी और फिरो बोलो मेरी प्रभू की और फिरना है और पुआस के साथ एजी Amen हम एक ही में आ गए दूसरा है कभी कभी किसी के विशे में विलाव होता था इसका में एक ही रेफरेंस दूँगा जाएंगे एक बारा के अंदर और नहे में आ के अंदर भी जाएंगे एक चाज जो भी आपको वचन जल्दी मिले उस विशे में और वे शाओल और उसके पुत्र योनातन और यहुवा की प्रजा और इस्राइल के घराने के लिए शाती पीटने और रोने लगे और सांज तक कुछ न खाया इस कारण कि वे तलवार से मारे गए थे जब शाओल मारा गया न राजा और उसका पुएटा योनातन तो इसराइल ने उपवास रखा था उस समय उन्होंने नहीं खाया था इस काहिन और जैसे मूसा के विशे में था तो वो एक महीने तक रोते रहे उसके विशे में एमेंज और नहिम्या के अंदर आएंगे एक चार नहिम्या एक का चार पेज नुबर 580 ये बाते सुनते ही मैं बैठकर रोने लगा और कितने दिन तक विलाप करता और स्वर्ग के परमेश्वर के समुख उपुवास करता और यह कहकर प्रातना करता रहा आगे पढ़ो हे स्वर्ग के परमेश्वर यहुवा हे महान और भैयोग्य ईश्वर तू जो अपने प्रेम रखने वालो और आज्या मानने वाले के विशे अपनी वाचा पालता और उन पर करुणा करता है तू कान लगाए और आखे खोले रहे कि जो प्रातना कि जो प्रातना मैं तेरा दास इस समय तेरे दास इसराइलियों के लिए दिन रात करता रहता हूं उसे तू सुन ले मैं इद्राइलियों के पापो को जो हम लोगों ने तेरे विरुद किये है मान लेता हूं मैं और मेरे पिता के घराने दोनों ने पाप किया है अलेलिया इस काइन आफ साइन आफ ग्रिवेंस कि लिटरली वी आर सौरोइंग फो समबडी एक तो जब प्रभू के जो प्रिय है वो अगर प्रभू में सो जाते हैं या जिनों ने अच्छी सेवा की जैसे कोई भी प्रभू जैसे मूसा के विशे में था या कोई ऐसे राजा जो अच्छे थे वो जब गए तो इस्राइलियों उनके विरुद में विलाब किया और यहां पर नहिम्यावी जब उसने वचन सुने के इस्राइलियों ने यह किया तो लिखा है कि मैं बिना खाया हुए इतने दनों तक उपवास के साथ परमेशे के समुक इन बातों को लेकर प्रातना करता रहा कि प्रभू जो तू अपने प्रेम करने वालों के साथ वाचा बांगता है यह किया है मैं आज तुस्से प्रातना करता हूं और इस बात को मान लेता हूं कि मैंने और मेरे पिता के गराने ने और इस्राइलियों ने तेरी वुरुत पाप किया है उससे तु शमा कर अलेलुया जो साइन ओफ शोक विला के सच में आप उस बात के विशे में पश्चाद रहे हो रियलाइस कर रहे हो यह आपको दुख है कि परमेशर का अगर प्रिया आपके बीच में से चला जाए देन यू आज जस्ट प्रेंग कि लॉर्ड अपने प्रेम करने वालों के विशे में त एक है रीजन है एस्थर में आएंगे चार सोला चार सोला हम कई बार मिनिस्ट्री वोक के लिए जाते है राइट तो हम कलिस्या में यह अपने प्रिये जो जिनके साथ हम फैलोशिप करते हैं चौना है उन हमारे लिए प्रात्ना करना बोल के जाते हैं कि रही है उसको क्या का बोलते हैं अब लोग इंग्लिश में बैकिंग प्रियर राइट तो बैकिंग फास्टिंग भी होती है एमें पढ़ेंगे एस्तर का चार सोला पेश नबर 602 तू जाकर शूशन के सब यहूदियों को इकठा कर और तुम सब मिलकर मेरे नमित उपवास करो तीन दिन रात न तो कुछ खाओ और न कुछ पीओ मैं भी अपनी सहलियों सहित उसी रीती उपवास करूंगी और ऐसी ही दशा में मैं नियम के विरुद राजा के पास बीतर जाओंगी और यदि नश्ट हो गई तो हो गई यहां पर एक बड़ा वाक्या हुआ था पिछले आपने शाहिसे इस्तर का ही लिया था ना उस तक हले लुए तो वहां पर ऐसी बात हुए थी कि यहूदियों के विरुद एक फर्मान निकला था कि सारे यहूदियों को मा डाला जाए और रानी इस्तर खुद यहूदी थी और इसका जो भाई था हामान मोर्दके मोर्दके था हामान ने उसके विरुद में योजुना बनाई थी तो मोर्दके को यह बोल रही है कि जाकर अपने भाईयों को खटा कर और तीन रात और दिन न तुम खाओ न पियो और मैं भी यहां महल में अपने सहलियों के साथ ऐसा उसकी पतनी क्यों नहों उसके लिए सजाय मौत थी हालेलुया तो एस्थर इस विशे में कि यह योजना से अपने लिए नहीं पर उसे अपनी जाती को बचाना था हालेलुया जो योजना किसी करप्ट व्यक्ति ने जो हामान ने बनाई थी उसको ओवकम करने के लिए और यह निकल चुका था राजा की तरफ से हालेलुया हालेलुया और हामान की तरफ से था के मोर्दिके को लटका हूंगा अभी में फासी के उपर हालेलुया तो दोनों चीजों को उसको ओवकम करना था and with the kind of a queen she was उसके पास यह अथार्टी नहीं थी कि इन चीजों को बदल सके प और वो अपने जाती बाईयों को अपने कजिन ब्रदर को चाचा था कजिन ब्रदर चाचा था तो उसको बोलती है के उपवास रख प्रादना नहीं कर with fasting तो ऐसा कर फिर मैं अप्रोच करूंगी और हम देखते हैं परमेशन ने उस बात को गरण किया यह उस योजना पर बचाया गया यहूदी लोग भी बचाया गया और रानी एसर को भी कुछ नहीं हुआ एमें तो for ministry work for anything which is difficult out of your authority या out of your reach ऐसा कुछ है तो नकेवल आप खुद उपवास में जाओ जैसे रानी एसर अपनी सहलियों को even in fellowship you can go on fasting जैसे सिस्टर के घर में होती है cottage meeting तो बैने उप कालिस्या में तो ऐसा नहीं कि वो व्यक्तिकर जाती है वो कलिस्या के बाकी परिवारों के लिए तो आप जा सकते हो in fellowship you can go on fasting to overcome the evil hallelujah hallelujah और आपका उसका result बहुत बढ़िया देखोगे you will testify कि यह हमारे रीच से authority से समझ से परे था पर कैसे हुआ hallelujah हम देखते हैं कि बहनों की गवाईया मैं घर पे होता हूं मेरी वाइव जब अटेंड करती है तो मैं सुनता तो हूं देखता भी हूं hallelujah bio को अलोड नहीं होता है आपर बिइंगे एस पार्ट आव फैमिली आइकन है तो वहां पर बहने इतनी अच्छी अच्छी गवाईया देती है कि इंपॉसिबल था समझ से पड़े था हमने सोचा नहीं था राई और प्रभू ने किया hallelujah तो यह कैसे हुआ बहने तो गर पे बैठी हुई थी उबवा हालेलुया तो बैकिंग के लिए कभी भी आप ऐसा कोई कारे कर अपने परिवार के लिए कर आपका परिवार फसा हुआ है कर्जों में मुसीबतों में तो विद फेलोशिप जो आपकी सिस्टर सें ब्रेदर्स ब्रेदर्स के साथ आप फास्टिंग में जा सकते हो उनको कह स कर और मैं भी कर दो आपके लोगों की आदत है ता प्रादना कजो आप पानद प्रादना कुछ को किना है तो कमग किथा दिंदा यहां पर इसे स्पेशली मेंशन करते हैं कि तू ऐसा करना मैं भी अपनी सहलियों के साथ ऐसा ही इसी रीती साही करूंगी एमें एंड गॉड फिल्फिल राइड गॉड सीज और वहां पर बड़ी योजना हुई और यह इजी नहीं है वहां पर जेरिक्षर राजा का 127 प्रांद में अर्मोस्ट ऑल ओवर्वर्ड उसकी अथौरिटी थी और वहां पर उस सब प्रांदों में जितने यहूदी थे सब मरने वाले थे पर काफी बार उस दिन पास्रे ने पुछा था ने यह पुस्तक क्यों रखी गई है यहां पर एक भी बार प्रभू का नाम आया ही नहीं है इस पुस्तक में मानो तो है कि इत्यास की कहानी लगती है पर क्योंकि उसकी प्रिजार नौल थी यह अगर पणना हटा दो आपको समझ में नहीं आएगा वह इत्यास जुड़ी नहीं पाएगा कि यहां पर कैसा हुआ था अगर यह काश हो जाता और इस तरह आनी नहीं होती तो यहूदी कहां से योजना पूरी हो दी कहां से यहूदी आता हमारा उद्धार कैसे होता तो every book every verse has a meaning and the plan of God समझ रहो every character एसर को ऐसे ही नहीं रखा समझ रहो आपको भी ऐसे ही नहीं रखा there is a provision there is a plan of God behind your life सक्तिमाग जीवन कलिसा के लिए अपने गरानों के लिए अपनी सरनेम लो उस सरनेम के लिए वलेशा वास्वानी ठाकुर परिवाद जिसके लिए भी you are chosen for that thing कि परमेशर आपके द्वारा आज आप कारे कर रहे हो परमेशर किसी किसी एरह में बोल रहा है तू फास्टिंग कर तू प्रेयर कर आज से तू उस बात को होते हुए देखेगा और चोदा दिन पड़े हैं जो काम आज से साथ दिन में नहीं हुआ हम आगे चाके देखेंग एमेन एमेन आगे हम देखेंगे फॉर मिनिस्ट्री और फॉर स्पेशल परपस एक्सोडस में आएंगे हम लोग निर्गमन में चौटीस का अठाइस परेंगे और मती चारदया में जावे येशु की परिक्षा होती है उससे पहले एमें 34 का 28 for special purpose निर्गमन चौटीस का अठाइस पेश नबर 112 मुसा वहां यहुवा के संग चालीस दिन और रात रहा और तब तक न तो उसने रोटी खाई और न पानी पिया और उसने उन तक्तियों पर वाचा के वचन अर्था दस आग्याएं लिख दी आलेलुया फर्स्स टाइम लॉट इस अंसार में आया आलेलुया इस दस आग्याएं जो हम कहते हैं न जब वो लेने गया मोजस वाजन फास्टिंग इन प्रेयर इन प्रेसंस अफ गॉड अलेलुया और सची बता रहा हूं फास्टिंग प्रेयर आपको कभी भी डिफिकल लगे न सबसे पहला काम करना बी इन प्रेसंस अफ गॉड आपको भूख और पानी का पता ही नहीं चलेगा लिटरली बोल आपको परमेशेक की तरफ से कुछ तो मिलेगा स्विश्य जैसे यहां मोजस को दस आगया मिली जो इस्राइल उसकी प्रेजा के लिए थी का आगे जाके उनको यह काम करने हैं वैसे हम मती में जब आएंगे न तो ये शुकी मिन प्रभू ये शुमसी की मिनिस्टी शुरू होने से पहले he was 40 day in fasting and prayer जब ये शैतान के दौरा टेस्टिंग भी आई फास्टिंग के पार टेस्टिंग भी फिर धमाल जब उत्रा मिनिस्ट्री में he never looked back उसने परमेशे की योजना को पूरा करके ही उसने विश्राम किया वो स्वर्पे उठा लिया गया समझ रहो तो स्ट की तरफ से आपको कुछ तो अलग मिले in your ministry in your family wherever you are wherever you are with fasting and whenever you find जब भी आपको difficult लगे के मैं फास्टिंग नहीं कर रहा हूं खाने के बगर पानी के बगर नहीं रहा रहा हूं आपको एक काम करना है जो वचर में लिखा हूँ है उसकी उपस्तिती में जाओ बी इन प्रेसंस मुसा जब पहार बेदाना उसको पता ही नहीं चला के चालीस दिन कैसे निगल गए नकुछ खाया ना पीया वहां पे नहीं लिखा है मुसा वहां पे कंपिलें कर रहा था प्रभू मुझे भूख लग रही है कुछ रोटी तो खिला दे या कुछ कहीं से पानी दो पिला दे He was in presence and Permeshan ने उसे को देशक साथ उन आगया को लिख कर दिया. Amen. And same with Jesus. Amen. Amen. And if you have something in ministry and in your family, be in fasting and prayer. And then you start. कई बार कैसे होता है ना हमारे काम कुछ भी हो चाहिए वो लोन हो गर हो बच्चे हो रिष्टे हो मिनिस्ट्री हो राइ हम बहुत उतावली करते हैं पता है उस कारे को हम करना चाहते हैं अपनी ताकत से अपनी बुद्धी से फिर जो सला में लोन ले हुए वहां पर 14 दिन हो जाएंगे, 13 दिन हो जाएंगे, वो दिन, एक दिन तो जाओ, ऐसा नहीं कि चालिस दिन के बाद उत्तर आएगा, एक दिन में भी उत्तर आ सकता है, हालिलुया, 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 आपने किया है के नहीं किया अपने जीवन मैनुबह, अभी तो तो प्रभू करेगा आपके लिए अमें तो उस समय हमारा काम करना है कि हम थोड़ा टाइम ओल है कि प्रभू ये तो कर लिया मैंने ये भी कोशिश कर ली ऐसा नहीं कि परमेशन मना करेगा कि तू क्यों कर रही है but it's like a trusting lord lord you guide me you open the ways you provide me you do the provision of this thing तब वो जानेगा और जब उसका provision उसका काम होगा तो अद्बुत होगा बोलो अद्बुत होगा बाजुवाले को बोलो जब प्रभू करेगा तो अद्बुत करेगा Amen आगे आएंगे Hallelujah for answering of your prayers बजन सहीता 35 का तेरा चोदा पड़ेंगे और एजरा में आएंगे आठ का एक्कीस से तेइस 35 का तेरा और चोदा पचन सहीता 35 का तेरा पेश नुबर 677 जब वे रोगी थे तब तो मैं टाट पहने रहा और उपवास कर करके दुख उठाता रहा और मेरी प्रातना का फल मेरी गोद में लोट आया मैं ऐसी भावना रखता था कि मानो वे मेरे संगी या भाई है जैसा कोई माता के लिए विलाप करता हो वैसा ही मैंने शोक का पहरावा पहने हुए सिर जुका के शोक किया प्रातना की जाया छब है यह भादना आपके लिए प्रातना की उत्ते में बचति का हुए adult it जिन्दगी पर खा सकते हो, प्रादना का उतर चाहिए तो आपको टाट ओननी पड़ेगी, उपवास रखना पड़ेगा, पर लोग है न उस साइम पर हो सकता है कि आक के गर में बैस फीस्टिंग हुई हो, मेहमान आय हो, गर में शादी हो सकती है, बाद वोंस्ट यू तो बाद है, जस्ट टो एंसर यू प्रेयर, दाओ कहता है, मैंने किया न मैंने अपनी गौध में पाए, सोचो कितना मस्ति किया, अगे होना न मंदरे ने टिकाने में जोली खनी, चोदा पला पाया हो, यह ऐसे कहो, कि मुख़े बीख खपे, ब्रभू मुख़े झेम, जोली मे आप भी पा सकते हो इस्पेशली यह होता है जब अपने बच्चों के विशे में होता है अपनी फैमिली के विशे में होता है जो आपके अजीज है हालेलुया बाकी जन्नों के लिए हम दुआ करते हैं बीमारी में होते हैं प्रभु नजय मतना दया करोकर वह एक दिन में भी ठीक होता है उसी गड़ी ठीक होता है यह एक अफते बार ठीक होता है तो हम फिर भी बोलते प्रभु धन्यवाद पर जब अपना बच्चा बीमार हो तडप र हाने ही हाने ही यह मैं फेस कर चुका हो जब प्रतिगया की शर्जरी हुई थी ना जब उसको लाया गया ऑपरेशन थेटर से आउ जब दस गंडे बाद आई जो उसको पें था इट वाज आउट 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 अफ बेर था और उसके बाद फिर जो उसको तकलीफ हो रही थ सिस्या के असर की वज़े से वह मोशंस नहीं कर पा रही दी यूरे नहीं नहीं निकल रहा था उसकी वज़े से उसकी तकलीफ और बढ़ गई राइट वो तडप रही थी मुझे याद है हम जब जब जन्नल वार्ड में थे वहां पर में हॉस्पिटल के बाथरूं में गु को भी उनों ने उसको टीट किया कुछ दिया शी वास आउट आफ रिलीफ एंड विदिन वन और टू डे वे उसको ऐसे था ही नहीं वो पेन ही नहीं था फरमेशन उस समय उस पर दया की तो आप उस प्रादना का उतर अपनी जोली में पा सकते हो उपवास के साथ हालेलुय आप एक और चीज में का उनगा एक लुका के अंदर आएंगे दो का सैतीस में करेंगे एजरा भी बोला था हाँ एजरा पड़ी लिजिए आठ का एक्की से तेईस आठ का एक्की से तेईस तब मैंने वहां अर्थात अहावा नदी के तट पर उपवास का प्रचाज इस कि हम परमेश्वर के सामने दीन हो और उससे अपने और अपने बाल बच्चों और अपनी समस्थ संपती के लिए सरल यात्रा मांगे क्योंकि मैं मार्ग के शत्रूं से बचने के लिए सिपाईयों का दल और सवार राजा से मांगने से लज जाता था क्योंकि हम राजा से ये कहे चुके थे हमारा परमेश्वर अपने सब खोजियों पर भलाई के लिए किरपा दिश्टी रखता है और जो उसे त्याग देते हैं उसका बल और कोप उनके विरुद है इसी विशे पर हमने उपवास करके अपने परमेश्वर से प्रात्ना की और उसने हमारी सुनी हलेलुया यहां पर जब आप 21 में जाओगे ना 21 एक बार फिर से स्क्रीन पर लाना वचन यहां पर लिखा है बाल बच्चों के लिए हमारी रक्षा के लिए हमारे माल के लिए क्योंकि एजरा यहूदियों को लेकर यरुशलम जा रहा था उसको बनाने के लिए और मंदर को बनाने के लिए क्योंकि काफी सालों के बाद ऐसा हुआ था तो वो नहीं चाहते थे कि राजा से हम कोई हेल्प लें और जब वो जा रहे थे थोड़े लोग थे तो डाकू थे शत्रू थे उनके विरुद में जो जातियां थी वो नहीं चाहते थे कि यरुशलम का मंदर फिर से बनाया भी जाए तो उन सबसे प्रोटेक्शन के लिए हाजलुया अपनी प्रॉपर्टी की सेफटी के लिए अपने बच्चों की अपनी फैमिली की रक्षा के लिए उन्होंने परमेशर के सामने टाट ओड कर उपवास रखकर प्राधना की और अंत में वह क्या कहता है जैसा हमने उपवास रखकर प्राधना की परमेशर ने हमारी सुन ली आई जैसे बेहनोंने का तो आप टो आप सकते वी ऊपवास और प्रात्मा गलत नहीं है अफिन अपनी प्रबफर्टी के लिए हैं है यहां पर लिख रहा है अपनी जंणी की सेफटी के लिए कि आप डेस्टिनेरिशन पर सही से पहूचो उसके लिए भी ऊपवास यह ऐसा नहीं कि मैं माथेरान गूमने गया तो सेफटी के लिए ऐसे रही है यह किसी विशे के लिए जा रहे दे इनके साथ जो सामान था जो कारे करना था तो आने वाले समय में आपको अलग अलग राजियों में अलग अलग जातियों के बीच में जब प्रभू खड़ा करने जाएगा तो यह नवन जो हवा में भाई असना के सबीन दौा असना जाम सिखेलाएं बीन फास्टिंग आपने तुना है अंकूर ना रूला यह जो भी प आपको प्रभू करने जा रहा है वहाँ प्रभू उस वचन को उनके हिर्दे में डाले इस कारण वह करते हो पास्टर प्राद्ना हमें भी करना है हालेलुया आगे आगे ओवर कमिंग इविल एक बार लिखा हुआ है कि मिनिस्ट्री में मैं रेफरेंस खुलवाता नहीं हू आपको पता है नहीं नियम में है कि जहां पर एक व्यक्ति बाप अपने बेटे को लेकर आया था जिसको चेले ठीक नहीं कर पाया थे और येशु ने आकर दुस्टात्मा को डाटा और इसे ठीक कर लिया राइट तो पहले तो येशु के चेलों ने पूछा हम क्यों नहीं क जा सकती तो ये हमको मैचुर्टी का साइन है कि क्योंकि लिखा हुआ है कि जब हम दुस्मन की टेरिटीर में जाते हैं तो हमें पता आना चाहिए कि हमारे साथ जो है उससे ज्यादा है कि मैं उससे लड़ पाऊंगा कि नहीं नहीं तो बेवकुफी होगी हार के आ जाओगे ये sensitive matter है बहुत बहुत sensitive matter है येश्व हमारे साथ है हम विजयता हों से बढ़कर है हमारी लड़य जीती हुई हमें पता है बड़ विदाउट प्रेपरेशन जाना ये बेवकुफी की साहिन है और येश्व वो बताना चाहता था यही चेले थे जो दुस्टाद्मा को निकाल आनंदित होके आये थे पर यहां पर सटेन जगे पर येशु ने इसा नहीं कि हाओ सकता है यहां पर इस्पेशली मेंशन करता है प्रभू येशु कि कुछ जातिया है जो बिना अपवाथ और प्रात्मा के नहीं निकल सकती है समझ रहो तो हमें जानना है ऐसे नहीं कि कहीं पर भी दुश्टा आत्मा के केस में कूद बढ़ो मैं आपको डराना मी नहीं चाहता यू नो नेवर नो दरीजन बिहाइंड के वो क्यों फसे हुए है तो आपको उपवाश परात्ना में इसलिए जानना है एक तो आपके पास कवरिंग हो वो चीज और प्रभू आत्मा में आपको प्रगड कर देगा कि वो सामने वाला परिवा क्यों फसा हुआ है ताकि आप उनको सोलुशन बता सको और जब आप कमांडिंग के साथ उनको निकालोगे तो वहां से भागेंगी हालेलुया हालेलुया यही चेले थे ज कि वहां पर एक लड़के को ठीक नहीं कर पा रहे थे जिसको जुस्टादमा जगर के बैटी वही थी तो यहां पर वश्में नहीं थी क्या थी वह अधिकार था पद्यर वास सम वहायर पावर का था जहां पर येशुद चाहता था कि वह उपास और प्रात्ना करके ऐसे कैस को अधिक करें एमें एमें लुका के दो के सेथीस में याएंगे सिफ पास मिनलूंगा और प्रेटों में भी आएंगे हम लोग देरा और चोदाद है में लुका दो का सेथीस वह चौरा सी वर्ष से विद्वा थी और मंदिर को नहीं छोड़ती थी तू का 37 वह चौरा सी वर्ष से विद्वा थी और मंदिर को नहीं छोड़ती थी पर उप्वास और प्रात्ना करकर कि रात दिन उपासना किया करती थी। वो मंदिर में बैठी रही, उपवास और प्राधना करकर के उपवासना करती रही, ताके परमेशर की वो योजना पूरी हो और उसको वो अपनी आँखों से देख सके. आप भी अपने परिवार के वेशे में, ऐसे नहीं कि आप परिवार के उध्धार की अपेक्षा कर रहे हैं, पर वो आपके मरने के बाद हो. समझ रहे हो? तो जो प्राउमिसस किसी किसी इस्तान पर कुछ चीजें हमारे बाद पूरी होंगी, और परमेशा करेगा हमारे जर्नेरेशन के साथ, वो वफादार है, पर सम्वेर, जब आप चाते हो कि आपके आँखों रहते हैं, जीते जी वो चीजें हों, बट डिफिकल्ड है, इंपॉसिबल है, ये सोचों कि चासो साल से ज़्यादा पीरड गुजर चुका है जब परम परमेशा की आवाज किसी ने सुनी हो, और यहां पर एक विद्वा 84 येर से मंदर को नहीं चोड़े ही, वो मसी आएगा और मैं उसको देखकर जाओंगे, एमेन, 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 विद फास्टिंग और उसको ये प्रोविजिन मिला कि ऐसा होस के साथ, मिस उसकी आयू शी वाज इंटो देखकर जाओंगे, एमेन, और प्रेतों में आएंगे आखरी, मिनिस्ट्री से जुड़ा हुआ है, तेरा अध्याय पड़ेंगे, उसमें दो से चार और चौदा अध्याय का तेईस, तेरा का दो से, जब वे उपवास सहित प्रभू की उपासना कर रह थे तो पवित्रा आत्मा ने कहा, मेरे लिए बरनबास और शाओल को उस काम के लिए अलग करो, जिसके लिए मैंने उन्हें बुलाया है, तब उन्होंने उपवास और प्रात्ना करके और उन पर हाथ रखकर उन्हें विदा किया, चोदा का, पूर्थ भी बढ़ी है इसका, जी अतर वे पवित्रा आत्मा के भेजे हुए सिलकुया को गए और वहां से जाच पर चड़कर साइप्रिस को चले जहां पर दो बार आया कि प्रभू के दासों ने उस समय जो प्रेर से, डिसाइपल से, उन्होंने बरनबास और शाओल, जो पॉलु से, उनको एक कारे के लिए जो पवित्रा आत्मा ने किया था, कि ये अन्या जातियों में जाकर प्रभू की सेवा करेंगे, उन्होंने बेटर उपवास और प्रात्ना से करो, ताकि पवित्रा आत्मा रिवील करें, कई बार हम जो इंसान जो मिस्टेक करते हैं, ये में भी करता हूं, शायद लीडर्स भी करते हैं, उनको क्या लगता है ना कि सन्नी यार इंग्लिश बोल पाया का ना, इसलिए सन्नी को बेजना याँ पे सही है, यह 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 लेडी है न, बोल्ड है, इसलिए इसको याँ पे बेजना सही ही है, यह यह ऐसा दिखता है, यह ऐसा किया हुआ है, इसलिए इसको बेजना सही ही है, ऐसा मत करो, पवित्रा आत्मा से पूछो, उपवास और प्रात्ना में रहकर प्रभू, चाह God in fasting and prayer और आप blessing पाओगे आप देखो कि वहाँ पर योजना जरूर पूरी हो रही है और काम प्रभु का फटा फट हो रहा है पर अगर हम लोग अपने व्यक्ति के दिन चीजों में लगे रहेंगे न वहाँ पर प्रभु की योजना पूरी नहीं होगी आगे पढ़ेंगे 14 का 23 और उन्होंने हर एक कलिस्या में उनके लिए प्राचीन ठेराए और उप्वास सहित प्रातना करके उन्हें प्रभु के हाठ सौपा जिस पर उन्होंने विश्वास किया था अथारिटी एल्डर्स की निउक्ति भी भी उपवास और प्रातना से की गई हर कलिस्या में प्रहचीन ठहराते समय उपवास रखे किया गया that much seriousness there were in the ministry while planting the church while allocating pastors and elders of the church उपवास और प्रातना से यह हमसे mistake होती है हमें यह रिलाइस करनी है और करेक्शन करना है hallelujah hallelujah शीखना है ऐसे नहीं दोश लगाना है pastor आपने इसा कैसे कर दिया यह तांके सम्झा हुए यह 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 बंदा तई पान में लगा पैन नहीं अगर यहाँ पर नहीं हो रहा है कहीं पर भी आप देख रोग किसी भी कलिस्या में जाए अपनी कलिस्या में करके सही व्यक्थी करना चाहिए समझ देहो जिसे आप ने चुना है हालेलु या अल्यू या चिठी या डाले गई न मतिया के नाम पे निकली के नहीं निकली वो थे ज त्यू या हालेलु या आप भी जो सेवा करो शई तरीकेसे करो सही चुनाव से करो तो फुटुल होगे और कम टाइम में बेस्ट कर पाओगे, पर अगर आप अपनी ताकत काबिलत से और किसी भी मनुश्य के चुनाव से करने पाओगे ना, नहीं होने पाएगा, और उपवास है ना, जैसे मैंने कहा ना, कि उपवास परमेशय के प्रेजन्स में जाने से इजी हो जाता है, इस यहां अपने गराने को बचाना है, I will be going into fasting and prayer, for backing, तो हम लोगो नहीं रीजन जाना, पश्चादाब के लिए था, आप किसी के लिए विलाब करते हो, उस विशे में था, परमेशय की इच्छा को जानने के लिए, उसको पूरा होने के विशे में, ऐसे नहीं कि सिर वचन दि हालेलुया, आप कहीं पे जाते हो, कोई भी ministry काम के लिए, बैकिंग के लिए से प्रेयर नहीं, बैकिंग के लिए fasting भी आप बोल सकते हो, आप वहाँ पे results देखोगे, God will be with you, हालेलुया, ministry में कोई special purpose, जैसे मुसा को दस्या आगया है में लिए ये शु की ministry चालो ही, उसके के लिए fasting, अपनी प्राथना का उतर अपनी जोली में लाना है, जो रुकी प्राथना है पुरानी है, उसके लिए fasting करनी है, और दुष्टा आत्मा उन शक्तियों के ऊपर ओवर कम करने के लिए आपको फास्टिंग और प्रेयर जानी है, हालेलुया, परमेशन वचनों से आ इस प्रिकार की फास्टिंग से मैं प्रसन नहीं होता हूं, इस प्रिकार की फास्टिंग मुझे चाहिए, आप जाएए, उन वचनों को पढ़िए, प्रभू आपको गाइड करेगा, आने वाले चोदा दिनों में भी जब इकलिस्या निरंतर हर दिन पर चल रही है, हम वच खाने के लिए नहीं, जस ऐसे ही, फॉर्मलिटी के लिए नहीं पिता, पर एक पॉपस के लिए, उदेश्य के लिए प्रभू हम करने पाएं, और आज से हम अपने जीवन में उस बदलाओ को देखें पिता, कि हम ऐसी फास्टिंग करें जो आपको गिरणी हो गया हो, और उ मौझुद हर एक भाई बैन, उसके घराने को तू ब्लेस करना, आने वाले और चौदा दिन है प्रभू, फास्टिंग में, प्रभू जादा से जादा लोग इसमें शामिल होने पाय पिता, ताकि आपकी पवितर योजना इस कली से आमें पूरी हो, आपने मारी मिलकर की प् करके आपने उसे ब्लेस किया, इसराइल को प्रभू तु बंदो आई, इसे लेकर आया प्रभू, प्रभू हम आपसे वही करोणा की अपेशा करते हैं, क्योंकि वच्छन कहता है, तु करोणा ने दान, विलंब से करोद करने वाला, शमा की खानी, और धयाल उपर में शौर प्रातना उद्धार करता प्रभू येश्यू के नाम से मांगते हैं, आमें, आमें, में गौड ब्लेस यू, आईए, अपने इस्तानों पर खड़े हो जाए, आकरी के आशिश को लेंगे, अब हमारे पिता परमियेश्यू का प्रेम, पुत्र प्रभू येश्यू मसी का अन करना चाहते हैं, तो इस सभा को जरूर अटेंड करें, और आने वाली 17 तारीक को उलास नगर के अंदर, इगल होटर, डायमंड हौल के अंदर, एक सभा होने जा रही है, परिवार के लिए, उसके विशे में पासिस अवेलेबल है, आप कलिक कर सकते हैं और सभा को अटेंड कर सकते हैं, May God bless you.